हेलो प्रेंड्स कैसी हो आप सभी उमीद करती हैं हम सभी बहुत अच्छे आंगे और प्रेंड्स देखें अभी में सारा काम मैंने खतम कर लिया है और अभी दस बज़े का टाइम हो रहा है और मैंना यहां पर बैठके खा रही थी आलो की कचोड़ी आई यह देखें फैंस और यहां पर आयांस भी है इसको मैं नहला दोंगी अभी थमिदर बाद और बैस यहां पर दुप में बैठके और मैं नस्ता कर रही थी और अभी रे यह लेकर आये थे और यह ना SSF ब्रांड करके कोई बहुत बड़ा हाई ब्रांड का नहीं है पर यह अच्छे है अफुटिवल प्राइस में है और साइद मेरा पहले भी यही था लेकिन बहुत दिन चला 10-15 साल पहले वाला चला क्योंकि सोफा तो मेरे पास 10 साल से हो गया ह और पहले कई यह हमने सेकने लिया था तो सोचै जिन के पास पहले था वो कितना साल यूज ख किये थे उन लोगों नभी पांच सेल impose किया होगा और अब जाके हम नया गद़ने और पता है यह नहाँ अधा लिए और एक बार हम लोग बजाज ब्रांड का फॉर्म पुझे थ जबकि यह जो है यह फॉर्म यह चार इंच का है उचाई और यह देखी फ्रेंड्स यह थिनर जो आजिते के पापा लेकर आए मैंने ही मंगवाया है यह जो दाग धबे रहते हैं अलमारी डेशिंग टेवल उसको छुड़ाने के लिए मैंने मंगवाया है थिनर और उसके बा अभी लेकर आया मेरे हजबन जैसे कि आप सभी ने देखा अब मुझे इसका कवर लेना है तो फ्रेंड्स जब यह आ गया था न तो फिर यहां पर मैं इसको लगा कर देख रहे थी क्योंकि जो हमारा उपर वाला था उपर तीन इंच का रहता है और नीचे जो बैठने वाल उपर वाला रहने दिये क्योंकि फिर वो नया लेकर कोई फैदा ने क्योंकि यह बिल्कुल ठीक था उसके बाद देखे मैं इसे ने लगा के देख रहे थी कि अगर यह सब नए रहते तो कैसा दिखता तो जब मैं इसे लगा के देख रहे थी और फिर जो पुराना वाला ज कुछ फाइदा नहीं था जो हमारा उपर वाला था वह पांचों खराब हो गए थे क्योंकि खराब हो गए होंगे इतना समय कोई भी जिन्दगी भरतों चलता नहीं है और इसके बार देखे फ्रेंड्स यह वाला जो है ना यह बहुत अच्छे प्राइस में मिल गया था और पहले हमने और दो पूछे थे ना तो पूरा सेटी वो लोग बता रहे थे कि इत्ता इत्तम हैंगा और यहां पर देखी फ्रेंड्स यह वाला जो है ना नीचे वाला मैंने उसको उपर कर दिया और जो अभी लेकर आया है इसे में नीचे बिचा कर देख रही हूं कि कैसा ल लगा के देखें और बहुत अच्छा लग रहा है अब बैठने में एकदम एक एक साइच का लग रहा है और जो हमारा नीचे वाला था ना यह यह ठीक था क्योंकि नी ऊपर वाला जैसे यह अभी चार इंच का हमने लिया है तो तो पर के लिए हमें वहां पर दुकान में मि यहां पर आप सभी देख सकते हो कैसे आयांस को यहां पर बहुत अच्छा लग रहा था नहीं नहीं की गद्दे में खेलने में इसको मजा आ रहा है क्योंकि जब यह बैठ रहता तो धस नहीं रहा था पूरा और यह धीरे धीरे अभी तो टाइट है लेकिन स्था सकते हैं धीरे धीरे यह सॉफ्ट हो जाएगा और यह भी उसी जैसा था और यह जो देखी पुराना उला जो फैवरिक है इसे ही मैं लगा के देख रही थी क्योंकि देखी जब तक अभी हम लोग नया लेते नहीं है तब तक तो ऐसे प्लास्टिक में ही रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा इसके उपर अगर मैं कवर भी लगाती तो टीके गानी फिसल जाएगा इसी वज़े से ना खराब ना हो इसी वज़े से हमने पुराना ही जो था कवर उसमें ही हमने डाल दिया है और उसके बाद देखे फ्रेंट्स अभी साम का टैम हो रहा है और आजकल इतना जल मैं ही है और मुझे जल्दी फिर घर भी जाना है क्योंकि फिर वो आ जाएंगे उनसे पहले ही तो यहाँ पर मैं जल्दी से आई थी और इस वाले घर की आज मुझे साफसफाई करनी है क्योंकि इसकी एक दिन बाद धनतेरस था यहाँ पर देखे फ्रेंट्स अब मैं आच काम आच हुआ प्लफिटाओ से शृ desserts करेंघर क्योंकि फिर अर यहाँ पर देखे जो के घर के अंदर बहुत सारी जरूरी चीजे ती मेरी यही थी है मैं हमें सब बोलती थी कि यह ला देजे यह नहीं है वो नहीं और मुझे वहाँ पर दिक्कत होती थी मैं यहाँ पर बहुत दिनों से आने के लिए खोज रही थी लेकिन मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा था वहाँ पर भी सारी चीजों को सेट करना था वहाँ पर भी क्लीनिंग करना था वहाँ पर भी सफाई करना था और यहाँ पर भी मुझे सारे समान को ले कर जाना था और जो मेरे जिसे किचन में जो ड्रोर वगरा मैंने लिये थे वो सब यहाई पर ही थे और इतने दिनों से न पतानी मेरे पास टाइम नहीं है कि क्या रही है मेरा सिफ्टिंग खतमी नहीं हो रहा है और वहाँ का काम और यहाँ पर तो कुछ काम नहीं है पर मैं अभी आई हूँ तो देखे सारी चीजों को मैंने जो जो थी मैंने सब गाड़ी में पहले रखा और उसके बाद देखे अब मैं घर की सफाई करूँगी क्योंकि दिवाली है और यह भी मेरा घर है और मैं जब यहाँ पर आई तो मैं अपना फीलिंग बता देती हो जब मैं यह पर काफी दिनों के बाद ही कम चकशब मुम्हें 10 12 दिन दीन के बाद आई हूं तो ऐसा लग रहा ता ना कि इतने सालों से मैं यहां पर हूं कम से 13 साल से भर में मैंने बिताया 13 साल हो गया है Feels 3 सालों से मैं यहां पर हूँ तो एक और हैता निए कि शरीर के एक अंग्हें पर रह गया ऐसा फिर मैं वहां जाती तो भूल जाती हूँ उसाए चीजर लेकिन इस घर में आती हो ना तो मुझे याद आती कि अरे यहां में खाना बनाती थी यहां मेरा बैट रहता था यहां मेरा अलमारी रहता था यह सारी चीज़े ना एक मैं पूरा मेरे जीवन के साथ यह जुड़ी वी है और मैं बहुत बहुत मेरा एक एक कोना कोना यहां पर ना मेरा मेरी यादे हैं मैं यहां पर यह करती थी पर यह प्रोफ हिसे अब आप आप इस घर की हालत देख सकते हों यह कितनी खराब लगड़ी होगी लेकिन नई में यहां पर रहती थी तो आप सब को पता है मैं हमेंसा इसी घर को अभी इतना थ्वाज़ा खराब हालत में लग रहा है इसी घर को में इतने अच्छी से पर जाते थे और जो जमीन है वो तो हमेशा उसमें इतना ज्यादा नमी रहता था और मैं हमेशा इस सारे दिवारों पर परदा इसी वज़े से लगा के रखती थी कि आप सभी को गंदा ना देखे मेरी वीडियोज को देखकर मतलब यसे बहुत खराब दिखता है तो उस से इसको सुन्दर रखती थी सुन्दर मेरा मतलब के अच्छे से रखती जब मैं रहती थी जैसे कि कोई भी रहता इंसान या कोई भी अपने घर को अच्छे से रखता है फिर उसमें रहता है तो अभी देखे ये मतलब मकान बन गया है और जब मैं रहती थी तो ये घर था और बहुत अच्छा लगता था बहुत लोगों को मेरे बहुत साइज सब्सक्राइबर को ये घर बहुत पसंद था यूकि मैंने उस तरीके से इस घर को रखी थी और अभी सारा समान यहां से हड़ गया है और अभी देखिए अभी सारा समान हो गया था और मैंने सफाई भी कर दी थी दोनों रूम की और सूरज भी ढल गया था और मुझे जल जली जाना था घर क्योंकि अगर वो लोग ट्यूशन से आ जाएंगे तो वहाँ पे घर लॉक उनको मिलेगा तो इसी वज़े से मैं यहां पर जल्दी करने की कोसिस कर रही थी यहां पर देखिए मेरा फेस वास और बहुत सारी चीज़े मेरी यहीं पर ही है बहुत सारी चीज़े तो अभी मैं सब चीज लेकर जा रही हूँ फिर मैं फुरसा से इस घर में मैं बीच बीच में आते रह रहें लेकिन उसमें अभी पक्का ऐसे डिसीजन नहीं लिये हैं और जब जैसे जैसे कुछ अगर हम लग कुछ सोचते हैं तो फिर मैं आप सब्सक्राइब करूंगी और यहां पर देखिए आयांस इतना ज्यादा तंग करता है ना जहां में साफ कर रही हूं वहीं पर आ रहा तो देखिए यहां पर फाइनली पूरे घर से अंदर से लेकर भार तक में सफाई करके आ गई हूं और बस यहां पर अभी देखिए सूरज ढल गया है सूरज ढलने से पहले ही मुझे जाडू का काम खतम करना है क्योंकि फिर साम हो जाएगा तो फिर साफ सफाई नहीं होता है आप सब को तो पता ही होगा तो इसी वजह से सामान को घर से लाने में और रखना तो उस्वह तो थैकान हो गया था एसंट अभी बहुत कम था तो आप तो साफ सफाई लगा ही रहता है हमेसा कि कुछ दिन बाद फिर गंदा हो जागा तो फिर साफ करना पड़ेगा लेकिन अभी मेरे से जितना बन पाया और अभी आप सब देख सकते हो कितना सारा कच्रा निकला यह सब कच्रा ना ऊपर का जो छज्जा है वहां से हमने जैसे समा और वहां तो इतना सारा काम है कि मेरा खतमी होता है यहां पर अब 이걸 अबहुआ कäreंसे अब बहुत हैं जो मैं लेकर आई हूँ सब कोच आपर अभा साफ कुछ बीर हो एक टेवालWait रहने दिया जिसके ओपर मेरा पहले डीयर में नहीं सारे समान को हमने सभी ने मिलकर यहां पर रख दिया अब सभी चीजों को में जगा पर रखोंगी तो यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो बाई बाई